नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल Global Vyapar में, जहां पे हम डिस्कस करते हैं इंटरनेशनल ट्रेड के बारे में, इंपोर्ट एक्सपोर्ट के बारे में, कस्टम क्लियरेंस के बारे में और कस्टम ऑक्शन के बारे में। तो आज मैं आप लोगों के लिए ऑनलाइन बिडिंग किस तरीके से होती है, किस तरीके से ये प्रोसेस काम करता है, किस तरीके से आपको इंटरफेस दिखता है ऑनलाइन बिडिंग का, वो मैं लेके आया हूँ। आप लोगों ने बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट करी थी कि हमको ये बताइए कि ऑनलाइन बिडिंग आखिर होती किस तरीके से, कहाँ से बिडिंग शुरू होती है, कैसे ख़त्म होती है, क्या क्राइटेरिया होता है। तो आज इस वीडियो में मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगा, आप लोगों को एक मोटा मोटा आइडिया देने की कोशिश करूंगा कि वो इंटरफेस दिखता किस तरीके से है, कैसे ऑनलाइन बिडिंग चलती है, किस तरीके से आपको चीज़ें दिखती हैं वहाँ जब आप अपने MSTC में रजिस्ट्रेशन कराने के बाद लॉगिन आईडी और पासवर्ड का यूज़ करते हुए MSTC में रजिस्ट्रेशन लॉगिन करते हैं बिडिंग करने के लिए, तो वो स्क्रीन कैसे दिखती है वो मैं आप लोगों को आज दिखाने वाला हूँ। तो बिना टाइम वेस्ट करते हुए सीधा मैं आप लोगों को अपने कंप्यूटर स्क्रीन पर लेकर चलता हूँ और दिखाता हूँ कि किस तरीके से सारी चीज़ें काम करती हैं। तो दोस्तों मैं आप लोगों को लेके आ चुका हूँ अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे। मैं यहाँ पे आप लोगों को शुरू से लॉगिन करके दिखाता हूँ कि अपने को पहले ब्राउज़र में जाके MSTC e-commerce type करना है, फिर जो पहले लिंक खुल के आएगा उसमें आपको लॉगिन करना है। यहाँ पे आपको लॉगिन ID password डालना है जो भी आपको MSTC से मिलता है। बायर में क्लिक करके फिर लॉगिन कर देना है। यहाँ पे होने के बाद आप सीधे क्या कहते हैं ऑक्शन वाले पेज पे लैंड कर जाएंगे। आप सीधे ये बायर वाले पेज पे लैंड करेंगे। यहाँ पे फिर आपको अपकमिंग जो ये वाला ऑप्शन है ऊपर येलो में दिख रहा है, आपको येलो वाले ऑप्शन में क्लिक करना है। View live and forthcoming options में जाके अपन क्लिक करेंगे। मैं आप लोगों को बाकी ऑप्शन दिखा रहा हूँ यहाँ पे, बट यहाँ पे हम क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद हमारा ये खुल के आ जाएगा। ये सेलर और कैटेगरी हमें सेलेक्ट करनी है। पहले मैं आपको ऑल कैटेगरी और ऑल सेलर का दिखाता हूँ थोड़ा सा कि किस तरीके से दिखता है। ऑल कैटेगरी ऑल सेलर में देखेंगे तो जितने इस टाइम पे ऑक्शंस हो रहे हैं इंडिया में, कस्टम ऑक्शन और नॉन कस्टम ऑक्शन, वो सारे के सारे आपको दिखेंगे यहाँ पे। तो मैं अभी आपको ऑल कैटेगरी और सेलर में भी ऑल करके आपको लॉगिन करता हूँ। अभी ये सारी कैटेगरीज हैं जो आपको सामने दिख रही हैं। यहाँ पे मैं ऑल करके दिखाता हूँ आप लोगों को। व्यू लाइव ऑक्शन में अभी जो लाइव ऑक्शन चल रहे हैं वो सारे, ये सारे अभी के टाइम पे जो आपको लिस्ट दिख रही है ये कस्टम्स और नॉन कस्टम्स, कस्टम्स वाले ऑप्शन ऊपर आपको अलग से दिख रहा होगा हरे रंग में। मैं कस्टम्स वाले में क्लिक करता हूँ और आप लोगों को दिखाता हूँ कि इस टाइम पे कस्टम्स के कितने ऑप्शन चल रहे हैं। ई ऑक्शन में हम क्लिक करेंगे। हाँ, ई ऑक्शन में क्लिक करने के बाद देखिए ये आपके इसमें भी यहाँ पे कस्टम्स के आपको यहाँ पे दोबारा कैटेगरी सेलेक्ट करने का आता है और यहाँ पे हम आ जाएंगे तो ये आपको दिख रहे हैं इस टाइम पे जो तीन लाइव ऑक्शन चल रहे हैं कस्टम्स के ऑल ओवर इंडिया में, ये वो है। एक है आपका जवाहरलाल नेहरू पोर्ट पे और एक है आपका नावाशेवा में, एक है सेंट्रल एक्साइज कमिश्नरेट चौक बाज़ार करके कोलकाता का है गेस ये। तो ये तीन इस टाइम पे कस्टम ऑक्शन है। ये कस्टम ऑक्शन का यहाँ पे जितना अभी इस टाइम पे चल रहा होगा वो यहाँ पे दिख जाता है आप लोगों को। तो जवाहरलाल नेहरू वाला आप लोगों को दिखा देता हूँ जो उस टाइम पे चल रहा है। ये सारा इस तरीके से इंटरफेस होता है। ये लॉट वाइज देखिए, जैसे मैं बोल रहा था ना कि एक लॉट होता है उसमें ये आइटम की डिस्क्रिप्शन होती है, ये सारी चीज़ें होती हैं।
तो इस तरीके से ये देखिए लोकल लास्ट बिड जो है एक रुपये से बिड स्टार्ट होती है, उसके बाद जैसे जैसे टाइम बढ़ता रहता है, लोग बढ़ाते रहते हैं तो टाइम एक्सटेंड होता रहता है। यहाँ पे लास्ट बिड दिखता है। तो ये जो लॉट की डिटेल है, लॉट की डिटेल भी अंदर आके आप लोगों को दिख जाती है इस तरीके से कि इस लॉट के अंदर क्या क्या है, क्या क्वांटिटी है, या प्री बिड है कि नहीं, प्री बिड EMD है कि नहीं है, ये सारी डिटेल इसमें दिख जाती है। तो ये एक मोटा मोटा आइडिया था। मैं आप लोगों को एक कार ऑक्शन की तरफ ले जाना चाहूँगा। एक कार ऑक्शन हो रहा था यहाँ कश्मीरी गेट में, तो मैं आप लोगों को सीधा कार ऑक्शन की तरफ लेके चलता हूँ और आप लोगों को दिखाता हूँ कि कार के जो ऑक्शन होते हैं वो किस तरीके से होते हैं। कस्टम्स वाले ऑक्शन तो इसी तरीके से होते हैं जैसे मैंने आपको इससे पहले भी कई बार बता रखा है। तो कार की जो बिडिंग होती है, जो कार के ऑक्शन होते हैं वो किस तरीके से होते हैं, वो मैं आप लोगों को अभी थोड़ी देर में दिखाता हूँ। तो ये आप लोगों को दिख रहा है कि इसको हम लॉगिन करके हम कार सेलेक्ट करेंगे और ऑल सेलेक्ट करेंगे तो ये पेज पर लैंड हो जाएंगे। यहाँ पे आपको सारे लॉट की डिटेल दिखेगी, कार का नंबर, व्हीकल नंबर, कौन सी गाड़ी है, मॉडल। और अगर फर्दर आपको ऑप्शन चाहिए तो आप अंदर लॉट में क्लिक करने के बाद अंदर आपको बाकी डिटेल भी दिख जाती है। तो ये लास्ट बिड भी आपको दिख रहा है। ये देखिए, ये एक कार है, लॉट नंबर 1 का दिखा रहा हूँ। मैन्युफैक्चरिंग डेट है आपका 2008, इलेक्शन गोडाउन की गाड़ी है और इसका विदाउट आरसी मिलेगी ये गाड़ी। मतलब अगर आप इस गाड़ी को बिडिंग में लेते हैं तो बिना आरसी का आपको मिलेगी, तो मतलब आप इसको चला नहीं सकते। ये स्क्रैप में कट के फिर स्क्रैप में ही बिकेगा, क्योंकि यूज़ वैसे जो आरसी के साथ वाली गाड़ियाँ हैं वो भी निकलती हैं, बट बिना आरसी वाली गाड़ियाँ भी होती हैं इसके अंदर बहुत सारी। तो ये सारी चीज़ें आपको देखनी पड़ती है कि जो इसमें कंडीशन क्या है और क्या आपको आरसी मिलेगी, कौन सा मॉडल नंबर है, कितना चला हुआ है, कब का रजिस्ट्रेशन डेट है, ये सारी डिटेल आपको लॉट के अंदर दिख जाती है। तो व्हीकल जो गाड़ियों का जो ऑप्शन है वो कुछ इस तरीके से दिखता है। बाकी मैं बाहर ले जाके आप लोगों को दिखाता हूँ अभी कि लास्ट बिड क्या थी और किस तरीके से बिड का सिनेरियो सारा रहता है। ये देखिए, ये आपको दिख रही होगी, देखिए ये सारा बिडिंग का सिनेरियो है। ये लास्ट बिड जो है 1 लाख, पहले वाले लॉट का 1,18,054 रुपये। तो इसमें अगर कोई भी 1 रुपये का और 10 रुपये का और बिडिंग बढ़ा देता है तो ये 10 मिनट के लिए और एक्सटेंड हो जाता है। तो इस तरीके से बिडिंग का सारा सिनेरियो रहता है। लॉट नंबर 3 में कौन सा व्हीकल, लॉट नंबर 3 में देखिए ये है आपका क्या है, व्हीकल रजिस्ट्रेशन नंबर, एक्सपेंडिचर, जो भी इसमें खर्चा है और जितना चली हुई है, सारी डिटेल आप लोगों को लॉट के अंदर जाने के बाद मिल जाती है। तो इस तरीके से जो कार का ऑक्शन का सिनेरियो है, कभी मैं आप लोगों को कार का लाइव ऑक्शन भी दिखाऊंगा जैसे ही कुछ आता है नेक्स्ट मेरे पास, तो आप लोगों को मैं लाइव भी दिखाऊंगा कि किस तरीके से गाड़ियों का कंडीशन होता है और कौन सी गाड़ियाँ आपको मिल सकती है, विद आरसी है विदाउट आरसी है, वो सारी डिटेल आप लोगों को ऑनलाइन मिलती है। तो ऑक्शन का सिनेरियो मैंने आप लोगों को बता दिया कि अंदर का इंटरफेस किस तरीके से दिखता है। मैं आप लोगों को थोड़ा सा दिखाना चाहता था कि किस तरीके से अंदर का इंटरफेस होता है, किस तरीके से बिडिंग होती है, किस तरीके से सारी चीज़ें दिखती हैं। तो I hope कि आप लोगों को आइडिया हो चुका होगा अब तक कि किस तरीके से बिडिंग होती है सारी MSTC में, जब आप लोग रजिस्ट्रेशन करा लेते हैं और लॉगिन ID password से लॉगिन करते हैं Live Bidding के टाइम पे। तो ये सारा का सारा बिडिंग का सिनेरियो था। तो ये देखिए आप लोगों को ना मैं पहले वाले लॉट में ले जाके दिखाता हूँ कि क्या क्या बिडिंग चली है और कहाँ तक बिडिंग इसकी शुरू हुई थी, किस तरीके से सारा। ये देखिए ये सारी बिडिंग थी, डेट और टाइम आप लोगों को दिख रहा है। ये बिड अमाउंट है लेफ्ट साइड वाला बीच वाला डेट है और राइट साइड वाला टाइम है कि कौन कौन से टाइम पे कौन कौन सी बिडिंग लगी है। तो इस तरीके से सारा बिडिंग का डिटेल आप लोगों को हिस्ट्री दिख जाती है। बट ये कभी ये नहीं दिखता MSTC में कि फाइनल बिडिंग कितने में गई और किस किसको ये अलॉट हुआ। ये चीज़ थोड़ा सा ट्रांसपेरेंसी की कमी लगती है मुझे MSTC में।
दोस्तों I hope कि आप लोगों को समझ में आया होगा कि किस तरीके से ऑनलाइन की बिडिंग होती है। तो ये सारा ऑनलाइन बिडिंग का सिनेरियो था, जितना मैं दिखा सकता था आप लोगों को दिखाया। और कभी मौका मिला तो आप लोगों को ऑनलाइन बिडिंग करके दिखाऊंगा कि ऑनलाइन बिडिंग करके फिर अलॉटमेंट सारी चीज़ें किस तरीके से होती है। तो अगर अब तक आप लोग इस वीडियो में बने हुए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए, चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और इस तरह के कंटेंट देखने के लिए मेरे साथ बने रहिए। तो तब तक के लिए अगले वीडियो में मिलते हैं दोस्तों, तब तक के लिए धन्यवाद, thank you video यहाँ तक देखने के लिए, नमस्ते।